नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत। आज मैं स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में आपको आयुर्वेद की एक बहुत महँगी दवा और एक बहुत ही बेहतरीन दवा जिसका नाम सालम पंजा। सालम पंजा पहाड़ी क्षेत्रों में अधिक होती है, विशेष करके नेपाल क्षेत्र में। सालम पंजा का भाव बहुत महँगा है, अतः इसकी आप खरीद देखभाल के करें। सालम पंजा एक बहुत ही गुणकारी बल वीर्यवर्धक, पौष्टिक और यौन शक्ति को बढ़ाकर नपुंसकता को नष्ट करने वाली वनौषधि है। ये बल बढ़ाने वाली शीत वीर्य, भारी स्निग्ध, तृप्तिदायक और मांस की वृद्धि करने वाली है। ये वात पित्त का शमन करने वाली और रस में मधुर होती है। सालम पंजा के विभिन्न भाषाओं में संस्कृत के अंदर इसे मुजातक और हिंदी में सालम पंजा, मराठी में सालम और गुजराती में सालम, तेलुगु में गोरू टेटू, इंग्लिश में सालेप और लैटिन में आर्किस लेटिफोलिया के नाम से पुकारते हैं। सालम पंजा हिमालय और तिब्बत में आठ से बारह हज़ार फीट की ऊंचाई पर खूब पैदा होता है। भारत में इसकी आवक अधिकतर ईरान और अफगानिस्तान से होती है। सालम पंजा का उपयोग शारीरिक बल वीर्य की वृद्धि के लिए बाजीकारक नुस्खों में दीर्घकाल से होता आ रहा। समुद्र में प्राय यात्रा करते रहने वाले पश्चिमी देशों के लोग प्रतिदिन दो चम्मच चूरन एक गिलास पानी में उबाल करके और चीनी मिलाकर पीते हैं। इससे शरीर में स्फूर्ति और शक्ति बनी रहती है और भूख की पूर्ति होती है। जो पहले समुद्र में ये चलते थे तो इसको काम में लिया करते थे। यौन दौर्बल्य में सालम पंजा सौ ग्राम, बादाम की मेंगी 200 ग्राम, दोनों को खूब बारीक पीस कर मिला लें। इसका 10 ग्राम चूरन प्रतिदिन गुनगुने मीठे दूध के साथ सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले सेवन करने से शरीर की कमजोरी और दुबलापन दूर होता है, यौन शक्ति में खूब वृद्धि होती है और धातु पुष्ट होता है, गाढ़ा होता है। यह प्रयोग महिलाओं के लिए भी पुरुषों के समान ही लाभदायक है। पौष्टिक और शांतिप्रद अतः महिलाओं के लिए भी सेवन योग्य है। <clears throat> शुक्र में या पेशाब में शुक्र का जाना, वीर्य का जाना, सालम पंजा, सफ़ेद मूसली, काली मूसली, तीनों को 100-100 ग्राम लेकर कूट कर पीस कर बारीक चूर्ण कर लें और शीशी में भर लें। प्रतिदिन आधा आधा चम्मच सुबह और रात को गाय के मीठे दूध के साथ लेने से शुक्र में स्वप्न दोष, शीघ्र पतन, काम की उत्तेजना की कमी आदि दूर होकर के आदमी को ताकत मिलती है। जिनको पुराने लूज मौसम होने की तकलीफ है, अतिसार, तो सालम पंजा खूब महीन पीस के एक चम्मच सुबह है, दोपहर और रात को छाछ के साथ लेने से पुराना अतिसार रोग ठीक होता है। एक माह तक भोजन में सिर्फ दही चावल का ही सेवन करना चाहिए। इस प्रयोग को लाभ होने तक जारी रखने से आमवात, पुरानी पेचिश और संग्रहणी रोग भी ठीक होता है। बहन बेटियों के जो प्रदर रोग होता है, इसमें सालम पंजा, सतावरी, सफ़ेद मूसली और अश्वगंधा, इनका 50-50 ग्राम चूर्ण लेके मिला लें। इस चूर्ण को एक चम्मच सुबह और रात को एक चम्मच गुनगुने गाय के दूध के साथ लेने से पुराना श्वेत प्रदर, इससे होने वाले कमर का दर्द सब ठीक होकर के और शरीर निरोगा होता है। जिनको वात प्रकोप रहता है तो सालम पंजा और छोटी पीपर दोनों का महीन चूर्ण मिलाकर आधा आधा चम्मच सुबह शाम बकरी के कुनकुने मीठे दूध के साथ लेवन से कफ व श्वास का प्रकोप शांत होता है। सांस का फूलना, शरीर की कमजोरी, हाथ पैर का दर्द, गैस और वात प्रकोप आदि ठीक होते हैं। एक जो चूर्ण बनता है इससे उसका नाम है विदारायादि चूर्ण, जिसमें बिदारी कंद होता है। बिदारी कंद, सालम पंजा, अश्वगंधा, सफ़ेद मूसली, बड़ा गोखरू, अक्करकरा, ये 50-50 ग्राम लेकर के खूब महीन चूर्ण करके शीशी में रख लें। एक चम्मच सुबह और एक चम्मच रात को गाय के दूध से लेने से स्तंभन शक्ति बढ़ती है। ये योग बना बनाया भी इसी नाम से बाजार में मिलता है। अगला जो इसका योग बनता है उसका नाम है <clears throat> रत्ती वल्लभ चूर्ण। ये आप घर पे बना सकते हैं। इसमें सालम पंजा, बहमन सफ़ेद, बहमन लाल, सफ़ेद मूसली, काली मूसली, बड़ा गोखरू, ये 50-50 ग्राम, छोटी इलायची के दाने, गिलोय सत्व, दालचीनी और गाजवा के फूल 25-25 ग्राम, मिश्री 125 ग्राम, इन सबको अलग अलग लेके कूट पीट करके इनका पाउडर भर के रख लिया। रत्ती वल्लभ चूर्ण, इसके कंटेंट एक बार फिर बोलता हूँ। सालम पंजाब, बहमन सफ़ेद, बहमन लाल, सफ़ेद मूसली, काली मूसली, बड़ा गोखरू, ये सब 50-50 ग्राम, छोटी इलायची के दाने, गिलोय सत्व, दालचीनी और गावजुआ के फूल 25-25 ग्राम, मिश्री 125 ग्राम, इन सब का पाउडर बना के कांच की शीशी में रख लें। इस चूर्ण को एक एक चम्मच सुबह और रात को गाय के दूध के साथ लेने से दो महीना तक लेने से यौन दौर्बल्य, यौनांग की शीतलता एवं नपुंसकता दूर होती है, शरीर पुष्ट और बलवान बनता है।
कुल मिला के इस सालम पंजा एक बेहतरीन चीज़ है और इसका ये जो रत्ती वल्लभ चूर्ण है, ये बाज़ार के अंदर बना भी मिलता है, लेकिन देखिए आप घर पे बनाएँगे ना तो उसका कोई मुकाबला नहीं, क्योंकि सालम पंजा नकली आते हैं तो इसकी पहचान का मैं आपको तरीका बताता हूँ। आप सालम पंजा खरीदें तो उसको दोनों हाथों से तोड़ें, तोड़ने की कोशिश करें। अगर ज़रा से ज़ोर से ही टूट जाता तो समझ लो वो नकली है, और काफ़ी मकसद के बाद टूटता है तो समझ लो असली है। तो रत्ती वल्लभ चूर्ण दो महीना सेवन कर सकते हैं इस मौसम के अंदर, लेकिन घर पे बनाएँ। इसके कंटेंट्स एक बार फिर बोल देता हूँ, दो दफ़े पहले बोले, तीसरी बार और बोल देता हूँ, क्योंकि जो काम की चीज़ है उसे बोलने में कोई हद नहीं। हाँ, सालम पंजा, बहमन सफ़ेद, बहमन लाल, सफ़ेद मूसली, काली मूसली, बड़ा गोखरू, ये सब पचास पचास ग्राम। छोटी इलायची के दाने, गिलोय, सत्व, दालचीनी और गाजवा के फूल, ये पच्चीस पच्चीस ग्राम और मिश्री एक सौ पच्चीस ग्राम। ये सब का पाउडर बना के शीशी भर लें, एक चम्मच सुबह, एक चम्मच रात को लेके गाय का दूध पिएं। तो इसको लेने से आपको दो महीना के लिए तो लिखा है, दो ढाई महीना ले सकते हैं। इससे यौन दौर्बल्य यानी कि सेक्स संबंधी कमजोरी और यौनांग की शिथिलता यानी कि जिनका लिंग ढीला हो गया, पिलपिल हो गया अथवा लटकता सा रहता है, उसकी कमजोरी ठीक होती है और नपुंसकता दूर होती है, शरीर पुष्ट और बलवान बनता है। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank.